Question number 10, an umbrella has 8 ribs which are equally spaced. देखो यहाँ शो किया गया इस तरह से। Assuming umbrella to be a flat circle, जैसे कि यहाँ देखो पिक्चर में दिखाया गया दूसरी पिक्चर में, ऑफ रेडियस 45, मीन्स इसका रेडियस जो है 45 गिवन है हमें। Find the area between the two consecutive ribs of umbrella. Two consecutive ribs कौन से हैं? देखो ये दोनों हमारे टू कंसेक्यूटिव रिब्स हो गए और इनके बीच का एरिया हमें ये फाइंड करना है, इस एरिया को फाइंड करना है। तो एक तरह से ये सेक्टर हो गया है, सेक्टर ऑफ सर्कल। ये पूरा एक सर्कल कंसिडर करते हैं अगर हम, तो ये एक छोटा सा सेक्टर, सेक्टर हो जाएगा। ये इस सेक्टर का एरिया फाइंड करना है हमें। सेक्टर का एरिया फाइंड करने से पहले हमें इसका एंगल फाइंड करना पड़ेगा। ये एंगल कितना है, ईच एंगल। टोटल यहाँ पे 8 सेक्शंस है और तो ईच एंगल निकालने के लिए each angle equal to total angle 360 divided by number of sectors, that is 8। 8 से डिवाइड कर देंगे। देखो 8 4 या 32, यहाँ बच गया 4, 8 5 या 40। इट मीन्स 45 डिग्री का एक एंगल होगा। ये, ये 45 डिग्री का एक एंगल है और इसका रेडियस भी 45 सेंटीमीटर ही गिवन है। अब हमें निकालना है इसका एरिया, एरिया ऑफ, देखो area between two consecutive ribs. तो देखो area equal to theta upon 360 into pi r square. Theta 45 है हमारा, 45 by 360 into pi, pi है 22 बाई 7, क्योंकि यहाँ मेंशन है लेने के लिए 22 by 7 into r square, r 45 है, 45 का square this much centimetre square. देखो यहाँ हमने 8 से 3 से काटा था तो 45 आया था। अब 45 से इसको काटेंगे तो 8 आ जाएगा, 8 आ गया। इस 8 से काटते हैं, 2 से काटते हैं, 2 4 या 8, 2 से काटा 11, तो ये आ गया 11 इंटू 45 का स्क्वायर 20, 25 अपॉन 4 7 या 28 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब इसको 11 को अगर इससे मल्टीप्लाई करते हैं हम तो ये आ जाएगा twenty two thousand, 22,275 और ये आ जाएगा 28 सेंटीमीटर स्क्वायर। आप चाहो तो इसको मिक्स फ्रैक्शन में छोड़ दो, अदरवाइज अगर डेसिमल में कन्वर्ट करते हैं तो 795.5357 इस तरह से आएगा। इसे यहाँ पे भी हम छोड़ सकते हैं कि 795.56 सेंटीमीटर स्क्वायर, तो इसे यहाँ भी लाके छोड़ सकते हैं हम।